कम टाइम, कम समय, कम तेल में बढ़िया नाश्ता बनकर तैयार हो गया। देखिए कितना सॉफ्ट सॉफ्ट नाश्ता बना हुआ है। जो लोग डाइटिंग करते हैं उनके लिए तो बहुत बढ़िया नाश्ता है ये, हल्का फुल्का नाश्ता। कभी भी लंच में, डिनर में, breakfast में कभी भी खा सकते हैं। हेलो गाइस, मैं हूँ आरती, Aarti Kitchens में आप सभी का स्वागत है। हेलो गाइस, हमारी वीडियो ज़रूर देखिएगा और कमेंट भी कीजिएगा। चलिए गाइस, बनाना शुरू करते हैं। तो हमने एक लौकी लिए हैं यहाँ पर, फ्रेश लेकर आए हैं मार्केट से, बहुत बढ़िया है। देखिए अब इनका छिलका हम निकाल लेंगे। निकालने के बाद में दो पार्ट में हम कर लेंगे, आधा रख देंगे, आधे के हम बनाएंगे। देख लीजिए, आधा हमने रख दिए, आधा कट करके चार भाग में अभी रख दिए। ये नाश्ता बनाने के लिए बिल्कुल नरम लौकी होना चाहिए, कड़क रहेगा तो उसका बिया दांत में फंसेगा, अच्छा नहीं नाश्ता बनेगा। तो यहाँ हमने एक ग्रेटर लिए हैं मोटा वाला, अब हम ग्रेट कर लेंगे। देखिए अभी सब ग्रेट करके हो जाएगा। फिर उसके बाद में अभी हो गया है सब ग्रेट करके। अभी यहाँ हम एक बड़ा सा बर्तन लिए हैं, बॉल्स लिए हैं और उसमें हम डाल देंगे। और ये आटा है गेहूं का, तो गेहूं का आटा उसमें डालेंगे, गेहूं के आटे से बनाएंगे। यहाँ हम दही लिए हैं तो दही मिक्सी से यहाँ पतला कर दिए हैं। और यहाँ हम धनिया पत्ता, फ्रेश धनिया पत्ता है, काट के डाल दिए। यहाँ स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिएगा। यहाँ आधा चम्मच साबुत जीरा डाल दीजिएगा। आधा चम्मच से ज़्यादा हाँ थोड़ा से चाट मसाला डालेंगे, दो चुटकी। यहाँ धनिया पाउडर डाल देंगे और एक चुटकी हींग डाल देंगे। और एक चुटकी यहाँ पर हमने हल्दी पाउडर डाल देंगे। हल्दी पाउडर डालने के बाद में यहाँ कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे। अभी मिला के अच्छी तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के बढ़िया से बैटर बनाएंगे। देखिए बैटर बन गया। इसी तरह से बैटर बनाने का, ज़्यादा ना पतला रखने का ना ज़्यादा गाढ़ा रखने का। चलिए गैस के तरफ चलते हैं। गैस ऑन कर दिए, पैन रख दिए। अभी पैन में थोड़ा से हम घी लगाएंगे। घी लगाने का या थोड़ा तेल लगाने का, जो आपके पास है वही लगाने का।
दो बड़ा चम्मच हमने बैटर डाल दिए हैं। ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं मोटा बन जाएगा। दो ही चम्मच डालने का, पतला बिल्कुल रहेगा, ना ज़्यादा एकदम पतला ही, ना ज़्यादा मोटा। लौकी का चिल्ला इसी तरह से बनाने का तो बहुत बढ़िया बनेगा। हो गया, अभी दो मिनट के लिए ढक के रख देंगे मीडियम गैस पे। ये देखिए ढक दिए, अभी दो मिनट हो गया। अभी ऊपर से थोड़ा से हम तेल लगाएँगे या घी लगाएँगे, इन्हें हम पलट देंगे। और पलटने के बाद में दो मिनट के लिए फिर ढक के हम छोड़ देंगे कि अच्छी तरह से बढ़िया से और लौकी पक जाए। देखिए नाश्ता बनकर तैयार है। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। निकालने के बाद में दूसरा हम फिर इसी तरह से बना लेंगे। देखिए कितना बढ़िया से यहाँ यहाँ बनकर तैयार है, कितना सॉफ्ट है। थोड़ा सा घी लगाएँगे और दो चम्मच बैटर डालेंगे। बैटर डालने के बाद में पसारेंगे और पसारने के बाद में दो मिनट के लिए ढक के मीडियम आंच पे रख देंगे। फिर दो मिनट हो गया, ऊपर से तेल लगा के फिर पलट देंगे, फिर दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। अभी दो मिनट हो गया, ये भी निकाल लेंगे। देखिए कितना बढ़िया नाश्ता बनकर तैयार है। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए कितना हल्का फुल्का नाश्ता बनकर तैयार है। जो लोग डाइटिंग करते हैं उनके लिए तो बहुत बढ़िया ये नाश्ता है। तो कम तेल में, कम समय में और बढ़िया नाश्ता है, बिल्कुल हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार है। गाइस आप लोग भी इसी तरह से बनाइएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।